प्रिय विद्यार्थियों, हम बात कर रहे थे पिछले लेक्चर में भारत में भौगोलिक अनुसंधान की, भागल भारत में भूगोल के विकास की। भारत में प्राचीन भूगोल का, प्राचीन भारत में जो भूगोल का विकास हुआ उसकी चर्चा हम पिछले व्याख्यानों में कर चुके हैं। पिछली बार हमने बात की थी कि आधुनिक भारत में भूगोल के विकास की क्या प्रक्रिया रही और किस तरीके से भूगोल अपने आप में एक, एक पृथक विषय के रूप में, एक इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन के रूप में स्थापित हो सका। हमने बात की कि रीजनल ज्योग्राफी पर बहुत काम किया गया, फिजिकल ज्योग्राफी पर बहुत काम किया गया, जियोलॉजिकली जियोलॉजिकल जो स्ट्रक्चर है उस पर बहुत बात की गई, बहुत काम किया गया। ये सारे और धीरे धीरे भूगोल के विकास की प्रक्रिया में अप्लाइड ज्योग्राफी का भी दखल रहा, अप्लाइड ज्योग्राफी पर भी बात की जाने लगी। अब हम आगे आ, क्या इसकी प्रकार इसकी विकास यात्रा रही भूगोल की भारत में, उस पर बात करेंगे। भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद, Indian Council of Social Sciences Research, New Delhi ने 1972 में एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट प्रकाशित की, जिसके द्वारा भारत में भूगोल में अनुसंधान का सब कुछ, जो भी अनुसंधान की जो प्रक्रिया थी, जो अनुसंधान का विकास था, वो प्रकाशित हुआ। बेसिकली ये कहना चाहिए कि सर्वे प्रकाशित हुआ। इस सर्वे प्रोजेक्ट का निर्देशन भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान परिषद की उस समिति के द्वारा किया गया था जो भूगोल विज्ञान के लिए इस परिषद की स्थायी समिति थी। इसमें निम्नलिखित सदस्य थे: professor B L S Prakash Rao, Delhi विश्वविद्यालय, professor R L Singh, Banaras Hindu विश्वविद्यालय, प्रोफेसर एम शफी, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, प्रोफेसर आर पी मिश्रा, मैसूर विश्वविद्यालय, प्रोफेसर सी डी देशपांडे, बम्बई विश्वविद्यालय, प्रोफेसर मुनीस रजा, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, प्रोफेसर गुरुदेव सिंह गोसल, पंजाब विश्वविद्यालय, प्रोफेसर एस एम आलम, उस्मानिया विश्वविद्यालय, professor S P Das Gupta, National Atlas Organisation, doctor J P Nayak, member secretary, भारतीय सामाजिक अनुसंधान विज्ञान अनुसंधान विज्ञान परिषद, नई दिल्ली। इस समिति द्वारा निर्देशित यह रिसर्च सर्वे नौ उप विभागों में विभक्त किया गया। आर्थिक भूगोल, जिसमें कृषि भूगोल, भूमि उपयोग, वन संसाधन, संसाधन भूगोल, जंतु संसाधन, मत्स्य संसाधन, खनिज संसाधन, मृदा, जलीय संसाधन, फिर औद्योगिक भूगोल, औद्योगिक संस्थान, परिवहन भूगोल और वाणिज्यिक भूगोल सभी सम्मिलित रहे। तो इन सब पर बहुत प्रचुर, बहुत प्रमुखता से बात की गई, यानी इन सब पर विद्वानों का उस समय कंसंट्रेशन था, ध्यान था। और ये जो सारे, अगर हम रिसोर्स की बात करें, अगर हम आर्थिक भूगोल की बात करते हैं, तो हम पाते हैं कि यहाँ से भूगोल के क्षेत्र में अनुसंधान जो है वो आर्थिक दिशा की ओर मुड़े। मतलब भारत का जब आर्थिक नियोजन करने की स्थिति आई तो रिसोर्सेज की बात की गई, रिसोर्सेज पे कॉन्सेंट्रेट किया गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे कॉन्सेंट्रेट किया गया और यहाँ से भारत के ओवरऑल डेवलपमेंट की बात की जाने लगी। और डेवलपमेंट में ज्योग्राफी किस तरीके से रोल प्ले करती है या ज्योग्राफर्स किस तरीके से रोल प्ले करते हैं, उसका जीता जागता उदाहरण यह समय दिखता है, यह सर्वे दिखता दिखाता है।
ICSSR, a survey of research in geography, a project sponsored by the Indian National uh, Indian Council of Social Science Research, New Delhi 1972. ये बात हुई। फिर इसके बाद भूगोल और योजना की बात हुई। भूगोल के साथ प्लानिंग को जोड़ा गया। महानगरीय योजना जो हम अर्बन ज्योग्राफी का का, का एस्पेक्ट जो आज पढ़ते हैं उनकी बात की गई, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात की गई, प्रादेशीकरण और प्रादेशिक योजना, रीजनल डेवलपमेंट जो डेवलपमेंट का बहुत बड़ा हिस्सा है, जिसके द्वारा हम ये कह सकते हैं कि जो पैचेस में जो विकास होता है, जो कुछ कुछ हिस्सों में विकास होता है, कुछ हिस्से विकास से अछूते रह जाते हैं, इस ट्रेंड को बदलने के लिए कोशिश की गई कि प्रादेशिक नियोजन की पद्धति के द्वारा, प्रादेशिक नियोजन की विचारधारा के साथ समानांतर चलते हुए सभी प्रदेशों का विकास किया जाए। फिर मात्रात्मक भूगोल और योजना का भी उस समय जिक्र हुआ। इसका मतलब भूगोल ने इस समय में क्वांटिटेटिव मेथड्स को एडप्ट कर लिया था। भारत में भी, भारत में भी मात्रात्मक क्रांति ने अपने कदम पसारने शुरू कर दिए और भारत में भी प्लानिंग के स्तर पर जो भी बात की जाने लगी, ज्योग्राफिकल, जब जब हम रिसोर्सेज की बात करने लगे, जब हम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज की बात करने लगे, जब हम अर्बनाइजेशन की बात करने लगे, तो या या रीजनलाइजेशन की बात करने लगे या रीजनल प्लानिंग की बात करने लगे, तो वहाँ क्वांटिटेटिव ज्योग्राफी ने अपना दखल रखा और हम वैज्ञानिक तरीके से गणितीय माध्यमों माध्यम के द्वारा, आंकड़ों के विश्लेषण के द्वारा अपने निष्कर्षों तक पहुँचने में सक्षम हो पाए। फिर नदी घाटी विकास योजना, यह कंसेप्ट भी आया कि नदी घाटियों का विकास किस रूप में होता है और नदी घाटी के विकास के द्वारा किस प्रकार से संपूर्ण क्षेत्र विकसित हो पाता है, इसकी चर्चा भी हुई। तीसरा जो पहलू रहा अध्ययन का वो रहा ऐतिहासिक भूगोल। ऐतिहासिक भूगोल के अंतर्गत सामग्री स्रोत, प्राकृतिक और सामाजिक वातावरण का अध्ययन, इन सब का बात की गई कि ऐतिहासिक रूप से किसी प्रदेश विशेष का यदि अध्ययन हमें करना है तो कौन-कौन से ऐसे स्रोत हैं, कौन-कौन से ऐसे साक्ष्य हैं जिनके आधार पर ये अध्ययन या विश्लेषण किया जा सकता है और किसी निष्कर्ष तक पहुंचा जा सकता है। और उसके बाद यह रिसर्च हुआ कि ऐतिहासिक भूगोल की मतलब किसी भी प्रदेश विशेष के ऐतिहासिक का अध्ययन ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में किया गया और उस ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य को वर्तमान सामाजिक और प्राकृतिक जो वहाँ का पर्यावरण है उससे जोड़ा गया। ये देखा गया कि ऐतिहासिक दृष्टि से वहाँ पर क्या प्राकृतिक तत्व ऐसे ही थे या कहीं कुछ परिवर्तन आया है, कहीं जलवायु परिवर्तन आया है या नहीं आया है। और फिर दूसरा सामाजिक आर्थिक जो परिस्थितियाँ हैं उनमें चेंज आए, कैसे आया है, आया है या नहीं आया है। और डेफिनेटली प्रकृति में शायद बहुत शॉर्ट टर्म में चेंज ना आए लेकिन बीस तीस सालों में, लेकिन जब हम सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन की बात करते हैं तो डेफिनेटली जब जब जन जनसंख्या बढ़ी, जनसंख्या का माइग्रेशन हुआ, रिसोर्सेज का पता लगा, टेक्नोलॉजी का प्रवेश हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन की प्रवृत्ति बढ़ी, तो वहाँ पर निश्चित रूप से सामाजिक आर्थिक पर्यावरण में अंतर आना ही था और वो आया और उसका अध्ययन भूगोल के की परिधि में किया गया। इसके बाद अगली जो शाखा जिसका अध्ययन मिलता है वो है मानव भूगोल।
मानव भूगोल के जिन हिस्सों का अध्ययन किया गया वे रहे जनसंख्या भूगोल, ग्रामीण बस्ती भूगोल, नगरीय भूगोल, नगर प्रभाव क्षेत्र, मानव और पर्यावरण तथा चिकित्सा भूगोल। अब ये बात की गई कि अब ये सोचा गया यहाँ हम आर्थिक भूगोल से मानव भूगोल की ओर मुड़े। ये देखा कि आर्थिक भूगोल तो है ही, लेकिन वो मानव के जीवन को कैसे प्रभावित कर रही है और मानवीय जो समुदाय हैं वे किस प्रकार से किस क्षेत्र में कैसे निवास कर रहे हैं और उनका क्या स्वरूप डेवलप हो रहा है। तो जनसंख्या भूगोल सबसे पहले अध्ययन की गई, उसके बाद ग्रामीण बस्ती भूगोल, सेटलमेंट ज्योग्राफी की तरफ हम आए। हमने अर्बनाइजेशन का अध्ययन किया, हमने रूरल सेटलमेंट्स का अध्ययन किया और उसके बाद नगर के प्रभाव क्षेत्र जिसको हम अमलैंड कहते हैं, एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं, उसका अध्ययन किया गया और मानव पर्यावरण अंतर संबंधों के अध्ययन की बात यहाँ पर की जाने लगी। यहाँ हमने मानव और पर्यावरण के अंतर संबंधों के आधार पर भूगोल के सिद्धांतों के या भूगोल के अध्ययन के निष्कर्षों पर पहुँचने का प्रयास किया। ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट रहा भारत के भूगोल के विकास में और यहाँ से फिर चिकित्सा भूगोल पर भी विद्वानों ने कॉन्सेंट्रेट किया। जब हम आगे चलते हैं तो हम पाते हैं कि अगला जो अगली जिस शाखा पर ध्यान दिया गया वह थी राजनीतिक भूगोल, जिसमें राज्यों की सीमाएं, जनसंख्या और संसाधन, सैन्य बल और अंतर्राष्ट्रीय सद्भावनाओं की बात की गई। ये सच है कि भारत में प्रारंभ में एक वसुधैव कुटुंबकम की भावना प्रचलित थी और वो आज भी है कहीं ना कहीं भारत की आत्मा में, लेकिन राजनीतिक भूगोल के तहत राज्यों की सीमाओं का निर्धारण कैसे होना चाहिए, कैसे हुआ है और उसका प्रभाव क्या पड़ रहा है उस पर्टिकुलर क्षेत्र के मानव पर्यावरण संबंधों पर या उस पर्टिकुलर क्षेत्र के डेवलपमेंट के परिदृश्य पर क्या पड़ रहा है, इसका अध्ययन किया गया। इसके बाद संसाधनों और जनसंख्या के मध्य रिलेशनशिप स्थापित करने का प्रयास किया गया। जनसंख्या कितने संसाधनों का दोहन कर सकती है या संसाधन कितनी जनसंख्या का पोषण कर सकते हैं, इस पर अध्ययन किया गया। सैन्य बल की बात की गई और अंतर्राष्ट्रीय सद्भावनाओं की ओर ध्यान दिया गया। और इसके बाद अगला जो जो एस्पेक्ट सामने आया वो था प्रादेशिक भूगोल। प्रादेशिक भूगोल में प्रादेशिक संकल्पना, भारतीय पृष्ठभूमि, उद्देश्य तथा कार्य, मात्राकरण और भारतीय प्रादेशिक भूगोल पर कंसंट्रेट किया गया। ये प्रमुख तत्व रहे या ये प्रमुख एस्पेक्ट्स रहे जिनका अध्ययन उस समय में किया गया। इसके आगे और जो पक्ष रहे और जो भूगोल की शाखाएं रहीं और जो जिस प्रकार का डेवलपमेंट भूगोल का मिलता है, इनकी बात हम अगले लेक्चर में करते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you.